नमस्कार प्यारे बच्चों तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा दो की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम की एक बड़ी ही प्यारी सी कविता। और कविता का नाम है म्याऊँ म्याऊँ। तो बच्चों, इस कविता में एक लड़की है जो कि चुईया से बहुत डरती है, लेकिन अंत में उसने चुईया को डराने की एक तरकीब सोच निकाली। तो आइए पढ़ते हैं ये कविता और देखते हैं कि उस लड़की ने चुईया को किस तरकीब से डराकर भगा दिया।
म्याऊँ म्याऊँ। सोई सोई एक रात में, एक रात में सोई सोई। रोई एका एक बिलख कर, एका एक बिलख कर रोई। रोती क्यों ना मुझे नाक पर, मुझे नाक की एक नोक पर। काट गई थी चुईया चूटी, चुईया काट गई थी चूटी भर। सचमुच बड़ी डरी चुईया से, चुईया से सच बहुत डरी मैं। खड़ी देख कर चुईया को मैं लगी कांपने घड़ी घड़ी में। सूझा तभी बहाना मुझको, मुझको सूझा एक बहाना। जरा डराना चुईया को भी, चुईया को भी जरा डराना। कैसे भला डराऊं उसको, कैसे उसको भला डराऊं। धीरे से मैं बोली म्याऊं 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 म्याऊं।
कविता का सार। सोई सोई एक रात में, एक रात में सोई सोई, रोई एका एक बिलख कर, एका एक बिलख कर रोई। तो बच्चों, इस कविता में एक ऐसी लड़की है जिसे चुईया से डर लगता है। तो वह रात में सो रही थी और अचानक से उठकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, बिलख बिलख कर रोने लगी। रोती क्यों ना मुझे नाक पर, मुझे नाक की एक नोक पर, काट गई थी चुईया चूटी, चुईया काट गई चूटी भर। तो वो लड़की किस लिए रोने लगी कि उसकी नाक पर, नाक की नोक पर एक चुईया चूटी काट गई थी, जिससे उसको दर्द होने लगा और वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी।
सचमुच बड़ी डरी चुईया से, चुईया से सच बहुत डरी मैं। खड़ी देख कर चुईया को मैं लगी कांपने घड़ी घड़ी में। सूझा तभी बहाना मुझको, मुझको सूझा एक बहाना। उसके बाद जब वो उठ गई तो उसने देखा कि वहाँ पर एक चुईया है, तो वह उस चुईया को देखकर बहुत ही डर गई और वह लड़की चुईया को अपने सामने देखकर डर से थर थर कांपने लगी। लेकिन तभी उसको एक बहाना सूझा, एक तरकीब सूझी कि चुईया को कैसे डराया जाए। जरा डराना चुईया को भी, चुईया को भी जरा डराना, कैसे भला डराऊं उसको, कैसे उसको भला डराऊं। धीरे से मैं बोली म्याऊं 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 म्याऊं। उसके बाद उसने ये तरकीब सोची, उसको एक तरीका सूझा कि चुईया को कैसे डराना है। तो उसने सोचा कि वह बिल्ली की आवाज़ निकालेगी और चुईया को डरा देगी। तो उस लड़की ने धीरे से बिल्ली की आवाज़ निकाली, म्याऊं म्याऊं म्याऊं, और चुईया को डराकर भगा दिया। तो आओ बच्चों, अब बढ़ते हैं पाठ्य पुस्तक के प्रश्न अभ्यास की तरफ। तो यहाँ सबसे पहले है सुहानी की बात। तुम्हें अपनी दोस्त सुहानी याद है ना? उसका एक दोस्त भी था। उस नटखट दोस्त का नाम लिखो। तो बच्चों, आपको याद है क्लास वन में आपकी एक दोस्त थी सुहानी, ये रही है ना, और एक इसका दोस्त था, ये देखो। तो हमें सुहानी के दोस्त का नाम बताना है। तो इसका उत्तर होगा, सुहानी का दोस्त एक नटखट चूहा था जिसका नाम गोलू है। अगला प्रश्न है, इस कविता में बिल्ली की आवाज़ किसने निकाली है? उसका नाम भी सोचो। तो बच्चों, इस कविता में बिल्ली की आवाज़ लड़की ने निकाली है और उसका नाम महक है। आप उस लड़की का नाम कुछ और भी रख सकते हैं। अगर सुहानी इस लड़की की दोस्त होती तो क्या करती? तो बच्चों, अगर सुहानी इस लड़की की दोस्त होती तो वह इस लड़की को भयभीत नहीं होने देती और चूहे को डराकर भगा देती।
अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कविता में लड़की ने म्याऊं की आवाज़ निकाली थी। म्याऊं की आवाज़ सुनकर चुहिया पर क्या असर हुआ होगा? इसका उत्तर होगा, म्याऊं की आवाज़ सुनकर चुहिया को लगा होगा कि यह बिल्ली की आवाज़ है और वह डरकर वहां से भाग गई होगी। तुम्हें सबसे ज़्यादा डर किससे लगता है? तब तुम क्या करते हो? तो बच्चों, यहाँ पर आप सब अपना अपना उत्तर अपने अनुसार लिख सकते हैं कि आपको किस चीज़ से डर लगता है और फिर आप क्या करते हो। जैसे मैं यहाँ लिख रही हूँ, मुझे सबसे ज़्यादा डर कुत्ते से लगता है। उसे देखते ही मैं किसी ऊंची जगह पर खड़ी हो जाती हूँ या फिर छिप जाती हूँ। अगला प्रश्न है, अब बताओ तुम्हें अगर उसे डराना हो तो कैसे डराओगे, क्या करोगे? तो मैं यहाँ लिख रही हूँ, मैं कुत्ते को शोर करके डराऊंगी। इसके अलावा उसे डंडे से भी डरा सकती हूँ। तो बच्चों, यहाँ आप जिस भी चीज़ से डरते हैं उसको कैसे डराओगे, ये आप यहाँ पर अपने अनुसार उत्तर लिख सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। बन गया वाक्य। नीचे लिखे शब्दों का वाक्यों में इस्तेमाल करो। तो बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों से आपको वाक्य बनाने हैं। सबसे पहला शब्द है सूझा और वाक्य हो सकता है, राम को एक बहाना सूझा। धीरे से, इसका वाक्य हम लिखेंगे, मैंने धीरे से दरवाज़ा खोला। बच्चों, अगला शब्द है सचमुच। तो इसका वाक्य हम इस प्रकार से बनाएंगे, मुझे सचमुच गाना नहीं आता। बहाना, तो इसका वाक्य हम लिखेंगे, बहाना बनाकर स्कूल से छुट्टी करना गलत बात है। चुईया ने नाक की नोक पर चूंटी भरी। किन किन चीज़ों की नोक होती है, लिखो और उसका चित्र भी बनाओ। तो यहाँ पर बच्चों आपको कुछ चीज़ों के नाम लिखने हैं जिनकी नोक होती है और उसका चित्र भी बनाना है। तो हम लिखेंगे मेज़, चाकू, तीर, पेंसिल, सुई, कलम, इन सारी चीज़ों की नोक होती है। अगला प्रश्न है, चूंटी अंगूठे और उंगलियों से भरी जाती है। अंगूठे और उंगलियों से और कौन-कौन से काम किए जा सकते हैं? तो बच्चों, यहाँ पर बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो हम अंगूठे और उंगलियों की मदद से करते हैं। उनमें से कुछ इस प्रकार हो सकते हैं, जैसे चुटकी बजाना, लिखने का काम करना, धागा पिरोना, खाने का काम करना या फिर लूडो खेलना आदि। अब अगला प्रश्न है शब्दों का उलटफेर। सूझा मुझको एक बहाना, मुझको सूझा एक बहाना। कविता में कही गई इस बात को बातचीत में इस तरह से कहेंगे, मुझको एक बहाना सूझा। तो बच्चों, कविता में जो वाक्य दिए गए हैं उनको उलट-पुलट करके दो तीन तरीकों से लिखा गया है। तो नीचे लिखी बातों को दो तरीकों से बताओ। एक तरीका आपको दिया गया है, उसके अलावा दो और तरीके से आपको उसी वाक्य को उलट-पुलट कर कर लिखना है, उलट फेर कर कर लिखना है। तो पहला वाक्य है, खड़ी गाय थी चौराहे पर। इसको हम लिखेंगे चौराहे पर गाय खड़ी थी। और दूसरा वाक्य बनाएंगे, गाय खड़ी थी चौराहे पर। अगला वाक्य है, घुस गया शेर जंगल में। तो इसको हम लिख सकते हैं, शेर जंगल में घुस गया। और दूसरा, जंगल में घुस गया शेर। तो बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।